नमस्कार, मेरा नाम Dr. Madhubala Gaur है। मैं as a senior visiting consultant general laparoscopic surgeon Manipal Hospital Ghaziabad. आज मैं आपको breast awareness screening and breast cancer के बारे में जानकारी देना चाहती हूँ। breast awareness और स्क्रीनिंग के बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि breast cancer अब भारतीय महिलाओं में सबसे ज़्यादा कॉमन कैंसर बन चुका है। तीन चार साल पहले यूट्रस के मुंह का कैंसर यानी कि सी ए सर्विक्स कैंसर सबसे ज़्यादा कॉमन था, लेकिन अब breast cancer का इंसिडेंस काफ़ी मात्रा में बढ़ रहा है। ये ब्रेस्ट अवेयरनेस क्या है? ब्रेस्ट अवेयरनेस मीन्स जागरूकता। हर स्त्री को अपने स्तन के सामान्य रचना के बारे में और उसमें होने वाले बदलाव के बारे में जानना जरूरी है। इससे उसमें होने वाले असामान्य या एबनॉर्मल बदलाव के बारे में वो अच्छे से जान सकती है, जिससे breast cancer early stage में डिटेक्ट हो सकता है। ब्रेस्ट अवेयरनेस का एक फाइव पॉइंट कोड है। First code is what is normal for you, means आपको नॉर्मल ब्रेस्ट कैसी होती है, उसका स्ट्रक्चर कैसे होता है, ये पता होना चाहिए। Second code is look and feel, normal breast कैसे दिखती है, हाथों से कैसे फील होती है और इसमें कौन से समय के साथ साथ नॉर्मल चेंजेस होते हैं, इसकी जानकारी आपको लेनी है। Know what changes to look for, means breast में समय के साथ साथ क्या एबनॉर्मल चेंजेस होते हैं, इसकी आपको जानकारी लेनी है। Fourth code is report without any delay. अगर आपको ब्रेस्ट में एबनॉर्मल चेंजेस दिखाई देते हैं तो आपको तुरंत नज़दीकी जनरल सर्जन को जाकर विजिट करना है या उनको कंसल्ट करना है। Fifth code is attend breast screening whenever invited. आपके नज़दीकी एरिया में अगर breast cancer awareness camp है, ब्रेस्ट स्क्रीनिंग कैंप है, तो उसका फ़ायदा आपको ज़रूर उठाना है। आइए जानते हैं नॉर्मल ब्रेस्ट कैसी होती है। मेंस्ट्रुअल पीरियड्स आने से जस्ट पहले और बाद में ब्रेस्ट में इस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन ये फीमेल हार्मोन्स की वजह से इफेक्ट होता है। पीरियड्स आने से जस्ट पहले ब्रेस्ट थोड़ी सी सख्त होती है। जो महिलाएं ज़्यादा सेंसिटिव होती है उनमें थोड़ा सा दर्द, चुभन और गांठें सी महसूस होती है। इसे हम अपने मेडिकल लैंग्वेज में एनडी बोलते हैं। एनडी का मतलब कैंसर नहीं होता है। पीरियड्स खत्म होते ही ब्रेस्ट थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाती है। पोस्ट मेनोपॉजल फीमेल्स में, मतलब जिनमें पीरियड्स परमानेंटली खत्म हो जाते हैं या हिस्टेक्टमी के बाद, यूट्रस रिमूव करने के बाद ब्रेस्ट मुलायम और ढीली हो जाती है। ब्रेस्ट में क्या-क्या एबनॉर्मल चेंजेस हो सकते हैं? स्तन के आकार या नाप में बदलाव, स्तन में गांठ। स्तन में जो गांठें होती है उसमें पाँच प्रतिशत गांठों में कैंसर की संभावना होती है। निपल का अंदर जाना या सिकुड़ना, निपल से स्राव या रक्तस्राव, ब्रेस्ट की त्वचा में बदलाव, इसका मतलब या तो जख्म, छाला, संतरे के छिलके जैसी त्वचा या त्वचा का सिकुड़ना, बगल में गांठ, ये सारी चीज़ें या चेंजेस आपको देखना बहुत ज़रूरी है। क्या करना है अगर आपको ये एबनॉर्मल चेंजेस दिखाई देते हैं तो आपको तुरंत जनरल सर्जन के पास जाके या डॉक्टर के पास जाके रिपोर्ट करना है। याद रखिए, आपको जरा भी देरी या लापरवाही नहीं करनी है। आप किसी का भी समय बर्बाद नहीं कर रहे हो। जितने जल्दी आप डॉक्टर के पास जाओगे उतनी जल्दी breast cancer का डायग्नोसिस होगा, उतनी जल्दी आपके कैंसर का इलाज हो जाएगा और इससे आपकी आयु बढ़ने में मदद हो जाएगी। 40 साल से पहले breast cancer की संभावना बहुत कम होती है। 40 साल के बाद कैंसर बनने की संभावना बढ़ती जाती है। अब मैं आपको जानकारी दे रही हूँ ब्रेस्ट स्क्रीनिंग के बारे में। 35 से 40 साल की उम्र के बाद हर स्त्री को अपनी नज़दीकी सर्जन के पास जाकर ब्रेस्ट स्क्रीनिंग करवाने लेनी चाहिए। अगर आपके फैमिली में किसी को ब्रेस्ट या ओवेरियन कैंसर है तो ये स्क्रीनिंग उम्र के 20 से 25 साल से चालू करनी चाहिए। 35 साल उम्र से पहले स्क्रीनिंग के लिए अल्ट्रासाउंड और 35 साल की उम्र के बाद स्क्रीनिंग के लिए मैमोग्राफी मतलब स्तनों का एक्सरे होना जरूरी है। अगर ब्रेस्ट में गांठ है तो आपके सर्जन के सलाह के अनुसार एफएनएसी और बायोप्सी ये लेकर भेजनी चाहिए। इस ट्रिपल असेसमेंट से breast cancer डिटेक्शन की संभावना 99.99% ऑलमोस्ट 100% होती है। ब्रेस्ट स्क्रीनिंग के फायदे क्या है? कैंसर की शुरुआती दौर में और फैलने से पहले जांच, जिससे आपकी आयु बढ़ने में मदद हो सकती है। Breast conservation surgery, breast saving surgery, इसका मतलब ये होता है 2 सेंटीमीटर से अगर छोटी कैंसर की गांठ है तो ऑपरेशन में पूरी ब्रेस्ट ना निकाल के जो सर्जन है बस कैंसर की गांठ और उसके बाद radiotherapy देते हैं, जिससे आपकी ब्रेस्ट सेव हो सकती है। याद रखिए, ब्रेस्ट स्क्रीनिंग कभी कैंसर बनाना नहीं रोकती है। आइए अब जानते हैं ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन मतलब स्वयं स्तन चिकित्सा के बारे में। इसमें आपको अपनी ब्रेस्ट का एग्जामिनेशन खुद करना है। ये कब और कैसे करनी है? 20 साल की उम्र के बाद हर महीने मेंस्ट्रुअल पीरियड्स खत्म होने से जस्ट बाद सुबह आईने के सामने गीली हथेली के उंगलियों से आपको ब्रेस्ट के ऊपर हल्का सा दबाव गोलाकार दिशा में देकर कम से कम 15 मिनट के लिए ये जांच करनी है। ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन की 5 कृतियाँ या स्टेप्स है। ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन कब नहीं करना चाहिए? पीरियड्स चालू होने से जस्ट पहले आपको कभी भी ये ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन नहीं करना चाहिए। फर्स्ट स्टेप में आपको कमर पर हाथ रखकर सामने आईने में देखते हुए अपने दोनों ब्रेस्ट का निरीक्षण करना है। सेकंड स्टेप में आपको हाथ ऊपर करके फिर से दोनों ब्रेस्ट का निरीक्षण करना है।
थर्ड स्टेप में आपको ये देखना है स्तनों का आकार में कुछ बदलाव तो नहीं है, स्तनों के शेप्स में कुछ बदलाव तो नहीं है, त्वचा का सिकुड़ना, निपल का अंदर जाना, निपल से कोई रक्तस्राव या स्राव, बगल में कोई गांठ है, ये देखना है। फोर्थ स्टेप में आपको अपने गीली हथेली की उंगलियों से ब्रेस्ट के ऊपर सर्कुलर मोशन में हल्का सा दबाव देकर ब्रेस्ट को एग्जामिन करना है। फिफ्थ स्टेप में आपको अपनी राइट हैंड से लेफ्ट ब्रेस्ट का और लेफ्ट हैंड से राइट ब्रेस्ट का नीचे लेटकर एग्जामिनेशन करना है। Breast cancer बनने के लिए क्या रिस्क फैक्टर्स है? बढ़ती उम्र, उम्र के साथ साथ कैंसर की संभावना बढ़ जाती है। देर से शादी करना, देर से बच्चे करना, तीस साल की उम्र के बाद बच्चों को दूध न पिलाना, फैमिली में किसी को ब्रेस्ट या ओवेरियन कैंसर होना जिसे कहते हैं जेनेटिक breast cancer, breast में पहले से कैंसर होना, अगर एक ब्रेस्ट में कैंसर है तो दूसरे ब्रेस्ट में कैंसर होने की संभावना बढ़ जाती है। अल्कोहल यूज़ करना, ओबेसिटी मतलब मोटापा, धूम्रपान and oestrogen predominant hormone therapy, ये सारे breast cancer के लिए रिस्क फैक्टर्स है। Breast awareness, breast screening and breast self examination के साथ साथ आपको हेल्दी लाइफस्टाइल को अडॉप्ट करना बहुत ज़रूरी है। याद रखिए, आपकी सुंदरता आपका स्वस्थ और निरोगी शरीर है। समय पर जांच और जांच और सतर्क सतर्कता आपको और आपके शरीर को बचाएगी, साथ में आपके परिवार को और देश को बचाएगी, आगे बढ़ाएगी। ब्रेस्ट के बारे में अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमको संपर्क कर सकते हैं Manipal Hospital Ghaziabad में। धन्यवाद।